हाय एवरीवन, सभी प्यारे बच्चों का अगेन वेलकम करता हूँ। देखिए, आज की क्लास एक स्पेशल आर्टिकल पे बेस्ड है The Hindu के hand in glove. Hand in glove इसका टाइटल है। इस क्लास को मैं एक रात पहले आपके लिए रेडी करके जा रहा हूँ। कल का पूरा डे मेरा ट्रैवलिंग में जाएगा, तो कोशिश करते हैं आपकी छुट्टियाँ ना हो, बीच में ब्रेक्स ना हो, तो जितनी कोशिश हम करते हैं उतनी कोशिश आप भी रखें, क्लासेस में रेगुलर रहें और पूरा फ़ायदा उठाएं। ये आर्टिकल बताता है कि वेल्थ इनइक्वालिटी यानी आय में असमानता करप्शन से कैसे जुड़ी हुई है। चलिए, इंटरेस्टिंग आर्टिकल है, शुरू करेंगे अपने क्विज के साथ में। These are your questions, no questions हैं। तो जो भी आर्टिकल में सीखेंगे इन इस क्विज पे आपको अप्लाई करना है। ठीक से मन लगा के पढ़ोगे तो नौ में से नौ आपको नंबर मिल जाने चाहिए। क्लास के लास्ट में इस क्विज को मैं सॉल्व करवाऊंगा। चलिए पूरे जोश के साथ में आइए लेक्चर को शुरू करें। कह रहा है जी hand in glove. देखो, ग्लव का मतलब होता है दस्ताना, दस्ताना समझते हैं ना आप, और हैंड मतलब हाथ। हाथ और दस्ताने का क्या रिश्ता है? बड़ा क्लोज रिलेशन है। जहां हाथ वहीं दस्ताना, मतलब दस्ताना अगर पहना होगा तो हाथ में पहना होगा, दोनों चिपके रहेंगे, एक दूसरे से जुड़े रहेंगे। तो hand in glove एक इडियम अंग्रेजी में, इसका मतलब होता है दो चीज़ों का या दो लोगों का साथ में रहना या साथ में मिलके काम करना। थोड़ा सा ये नेगेटिव कॉनोटेशन वाला है। हिंदी में इसको आप बोल सकते हैं चोर चोर मुसेरे भाई। भाई दो चोर हैं, वो कितने भी अनरिलेटेड हों, किसी भी जाति धर्म के हों, जब वो दो चोर होते हैं तो मौसेरे भाई बन ही जाते हैं। तो hand in glove इस तरीके से यूज़ होता है। इसको हैंड इन हैंड भी बोलते हैं, क्लोजली अलाइंड इन कोलैबोरेशन भी बोलते हैं। कह रहा है जी करप्शन और वेल्थ इनइक्वालिटी, आय की असमानता, दोनों चोर चोर मौसेरे भाई हैं, एक साथ में रहते हैं। मीनिंग समझ में आया? चलिए टाइटल पैराग्राफ को पढ़ेंगे, क्या कहना चाह रहा है। कह रहा है जी higher income inequality causes more widespread corruption. कह रहा है जो हायर इनकम इनइक्वालिटी है, देखिए इक्वालिटी मतलब समानता, बराबरी, इनइक्वालिटी मतलब असमानता, दो चीज़ों के अंदर है ना ऊंच नीच। कह रहा है जो जितनी हायर इनकम इनइक्वालिटी होती है, इनकम के अंदर असमानता होती है, वो क्या करती है जी, वो कोज करती है, वो कारण बनती है और ज़्यादा बड़े स्केल पे फैले हुए या वाइड स्प्रेड करप्शन का। वाइड स्प्रेड मतलब ऐसी चीज़ जो स्प्रेड है, फैली हुई है, वाइड यानी बहुत बड़े एरिया में, हिंदी में इसको बोल सकते हैं बड़े पैमाने पे। तो जितना वेल्थ में इनइक्वालिटी लाओगे उतना कंट्री में आपको करप्शन दिखेगा।
हायर इनकम इनक्वालिटी सब्जेक्ट है, सिंगुलर सब्जेक्ट सिंगुलर वर्ब, सारे सब्जेक्ट्स आपको ग्रीन कलर में मिलेंगे और वर्ब्स को मैंने पिंक कलर में मार्क कर दिया है। जैसे जैसे आप बढ़ते जाओ इस ग्रीन और पिंक को साथ में पकड़ते जाओ। अभी आप मेरी हेल्प से पकड़ोगे क्लास को पढ़ते हुए और धीरे धीरे आपको ये काम खुद से करना सीखना है। चलिए, वाइड स्प्रेड समझा दिया मैंने आपको, व्यापक स्तर पे फैला हुआ, बड़े पैमाने पे कोई काम होता हुआ। अब जल्दी से आगे बढ़ेंगे, इस आर्टिकल की सारी वोकैब पे नज़र डालो। पांच वर्ड्स हैं, शुरू में एक साथ देख लेते हैं। क्लास अगर आपके लिए हेल्पफुल है, अच्छी लगती है आपको, ज़रूर से इसको एक छोटा सा लाइक दें। आपका जो लाइक है वो लो कॉस्ट तरीका है या फ्री ऑफ कॉस्ट तरीका है इस चैनल को सपोर्ट करने का। आपके लाइक से ये चैनल मैं चला पाता हूँ। चलिए, आपके एग्जाम की प्रिपरेशन का इंपॉर्टेंट हिस्सा है मॉक टेस्ट लगाना। पहले आप सीखते हैं, फिर उसको टेस्ट करते हैं मॉक टेस्ट की फॉर्म में। और मॉक टेस्ट के लिए मैं आप सभी को रेकमेंड करता हूँ टेस्टबुक डॉट कॉम। अकेला ऐसा प्लेटफॉर्म है जिसमें आपको क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों मिल जाती है। एक सिंगल मॉक टेस्ट पास में SSC, banking, railway, defence, steno, EPFO सारे एग्जाम्स के मॉक टेस्ट जो हैं कवर्ड है। प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाते हैं आपको सभी एग्जाम्स के, उनको भी मॉक टेस्ट की फॉर्म में इसी पास में आप लगा सकते हैं। एसएससी, सीजीएल, सीएचएसएल के नए previous year papers, mock test सबके सब इस पास में आ चुके हैं। सेल के दौरान 527 में आप इसको बाय कर सकते हैं। बाय करने के लिए कमेंट सेक्शन में जाएं, आपको मिलेगा टेक्स्ट बुक का लिंक। जो भी प्राइस दिखाए उस पर कूपन कोड लगाना है वाई टी टेन, आपका प्राइस घट के हो जाएगा पाँच सौ सत्ताईस रुपये। चलिए, पास की अगर ज़रूरत है तो सेल के दौरान अपना पैसा ज़रूर सेव करें इस कूपन का इस्तेमाल करके Y T ten. All right, वो कैप शीट है अपनी, जूम इन कर दूँ इसको। पहला वर्ड है रिग। रिग का मतलब होता है छेड़छाड़ करना, जोड़ तोड़ करना। मैनिपुलेट सुना होगा ना आपने, मैनिपुलेट करना, चीज़ों को अपने हिसाब से तोड़ तोड़ना मरोड़ना। तो रिग और मैनिपुलेट एक दूसरे के सिनोनिम है। Adani group was accused of rigging the stock prices of its holding companies. Adani group पे आरोप लगे थे छेड़छाड़ करने के, रिगिंग करने के, जोड़ तोड़ करने के स्टॉक प्राइसेस के साथ में अपनी होल्डिंग कंपनीज के। तो ये मैनिपुलेट नाम का वर्ड आर्टिकल में देखेंगे। फॉल्सीफाई, टेम्पर विद करना भी बोलते हैं। ऐसा समझ लो किसी चीज़ से जो छेड़छाड़ नहीं करनी हो फिर भी आप कर दें तो वहाँ पे ये वर्ड यूज़ होता है। नेगेटिव वर्ड है रिगिंग और मैनिपुलेशन। जैसे आपने सुना होगा rigging of EVMs, manipulations of electronic voting machines. विपक्ष बोलता है ना कि वोटिंग मशीन से छेड़छाड़ की गई है, तो नेगेटिव तरीके से यूज़ होने वाला वर्ड है। अगला वर्ड है लॉबी। देखिए लॉबी का मतलब होता है किसी कॉज या ऑब्जेक्टिव के लिए सरकार को प्रेशराइज करना। मान लीजिए आपकी फार्मा कंपनी है और सरकार फार्मा दवाइयों पे टैक्स बढ़ाने जा रही है, आपको ये बात पहले से पता लगी, तो आप सभी फार्मा कंपनी वालों ने मिल करके फूड एंड ड्रग्स डिपार्टमेंट जो है या हेल्थ मिनिस्ट्री जो है उसके सामने जा कर के एक धरना दे दिया और फिर आप अंदर भी घुसे, बड़े नेताओं से मिले। तो जब ये काम आप करते हैं तो इसको बोला जाता है अंग्रेजी में लॉबिंग करना। ठीक है, लॉबी वर्ड आपने बहुत बार सुना होगा, इसका मीनिंग एक्चुअल में ये होता है अपने हक के लिए या अपनी फ़ायदे के लिए सरकार को मजबूर करना कहलाता है लॉबिंग करना। चलिए, an organisation representing M S M Es is lobbying for tax relief for the sector. एक ऑर्गेनाइजेशन जो है जो रिप्रेजेंट कर रही है, प्रतिनिधित्व कर रही है एमएसएमई की। एमएसएमई का मतलब समझते हो? छोटे दुकानदार, मीडियम, स्मॉल और माइक्रो स्केल एंटरप्राइजेस, जिनमें पाँच से लेकर के उन्नीस तक है ना काम करने वाले लोग होते हैं। तो एक ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो एमएसएमई की तरफ से रिप्रेजेंट करते हुए लॉबी कर रही है, सरकार को प्रेशराइज कर रही है टैक्स में रिलीफ के लिए, टैक्स में छूट के लिए, एमएसएमई सेक्टर के लिए। लॉबिंग को बटन होल करना भी बोलते हैं। ये वर्ड कैसे बना बता देता हूँ मैं आपको। पुराने टाइम में क्या होता था, सब लोग कोट पहनते थे, कोट पैंट, अंग्रेजों की बात कर रहा हूँ, India में तो चलो अलग है हमारा परिधान। तो अगर आपको किसी को कुछ सुनाना है, कुछ कहना है और वो आदमी आपकी सुनने को तैयार नहीं है, तो अभी क्या करते हैं, अपने उसका हाथ पकड़ लेते हैं। आपका कोई दोस्त है, आपसे छोटा है। पुराने ज़माने में क्या करते थे, कोट का जो बटन होल होता था, बटन समझ रहे हैं ना, एक होल होता है, ऐसे बटन जाएगा, उस बटन होल को उंगली डाल करके सामने वाले को पकड़ लेते थे। ये कॉमन प्रैक्टिस थी, बटन होल करना, किसी को अपनी बात सुनाने के लिए पकड़ लेना। तो वहीं से वर्ड निकाला गया है जो लॉबिंग का सिनोनिम है। अब तो कोई बटन में होल में उंगली नहीं डालता, लेकिन ठीक है, ये वर्ड वहाँ पे यूज़ हुआ था, आज भी इस तरीके से यूज़ होता है। चलिए, ये जो बीच बीच में आपको कहानियाँ बताता हूँ ना, ये इसलिए बताता हूँ थोड़ा इंटरेस्टिंग भी लगे आपको और पता लगे वर्ड्स कैसे बने हैं, है ना। बहुत सालों की मेरी मेहनत है जो आपसे शेयर करता हूँ मैं। एक एक वर्ड के अंदर मुझे तो घुसने का शौक है, कहाँ से आया, कैसे बना। अगला अपने पास फ्रेजल वर्ब है रेक इन। अब देखो इसकी भी कहानी है। रेक का मतलब होता है फावड़ा, जिसको आप हिंदी में बोलते हैं कस्सी। ठीक है, कस्सी सुनी होगी ना आपने, खेत वेत में चलती है। रेक इन का मतलब होता है फावड़ा मार के किसी चीज़ को अंदर लाना। अब ये कौन सी चीज़ होगी? पैसा। जब भी आप पैसे को कमाते हैं बाजार से, जोड़ तोड़ करके, है ना, उल्टे सीधे काम करके, जैसे भी जो भी आप मोटा पैसा कमा रहे हैं, आप उसको रेक इन कर रहे हैं। मतलब आपका पैसा जो है मुट्ठी भर नहीं है, फावड़ों में आ रहा है आपके घर। रेक इन इस तरीके से फावड़े से बनी हुई ईडियम है। To earn large sums of money. The movie raked in more than three hundred million dollars in the first week of its launch. Movie ने रेक इन कर लिया, कमा लिया, इकट्ठा कर लिया तीन सौ मिलियन डॉलर से भी ज़्यादा। एक मिलियन मतलब साढ़े आठ करोड़, तीन सौ मिलियन मतलब देख लेना, तीन सौ इंटू आठ, दो ढाई हज़ार करोड़ हो गए। तो इतना पैसा मूवी ने कमाया फर्स्ट वीक में अपनी लॉन्च के। चलिए, मूवी को शवल इन करना भी बोलते हैं। शवल भी कस्सी को और फावड़े को बोला जाता है, है ना। शवल इन और रेक इन एक दूसरे के सिनोनिम है। चलिए अगला वर्ड है स्पेकुलेट। देखिए एक वर्ड अंग्रेजी में स्पेकुलेशन। स्पेकुलेशन का मतलब होता है जुआ।
जब आप क्रिकेट में या किसी भी जगह कुछ करते हैं ना, कुछ कुछ लोग एफ एन ओ करते हैं शेयर मार्केट में, सब जुए वाले काम है। ड्रीम इलेवन पे टीम बना रही है, है ना, भारत की जनता, ये सब कहलाता है स्पेकुलेट करना। लेकिन स्पेकुलेट वर्ड जो है ना, ये सिर्फ जुए से नहीं जुड़ा हुआ। जब भी आप किसी चीज़ के अंदर कैलकुलेशन करके रिस्क लेते हो, वहाँ पे वर्ड यूज़ होता है। अगर आप ड्रीम इलेवन पे कोई टीम भी बना रहा है तो शायद, मुझे नहीं पता कैसे बनती है, लेकिन मेरा अंदाज़ा है कि कुछ अच्छे प्लेयर्स को लेकर के ही बनती होगी, जो प्लेयर्स आपको लगते हैं कि बहुत रन्स बनाएंगे, बहुत विकेट्स लेंगे। तो स्पेकुलेट वर्ड का मतलब क्या होता है जी? किसी चीज़ पे गहराई से विचार करना और फिर उस पर जुआ खेलना या रिस्क लेना। समझ पाए इस वर्ड को? Some analyst speculate that many jobs will be lost to लगा देना यहाँ पे, लॉस्ट टू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। कुछ एनालिस्ट जो हैं स्पेकुलेट करते हैं, कयास लगाते हैं कैलकुलेशन के साथ में कि बहुत सारी जॉब्स जो हैं वो खो दी जाएंगी एआई के सामने, ख़त्म हो जाएंगी एआई की वजह से। स्पेकुलेट को सरमाइज करना, कंजेक्चर करना, गैम्बल करना भी बोलते हैं। You will see this word in the article today. चलिए लास्ट वर्ड है अपना बर्जन। देखिए एक वर्ड है बर्जन, एक वर्ड है थ्राइव और एक वर्ड है प्रॉस्पर। दिखा देता हूँ आपको मैं। थ्राइव, पीछे प्रॉस्पर आया, बर्जन, फ्लरिश, मशरूम, सबका मतलब होता है जी फलना फूलना, अगर हिंदी में देसी भाषा में समझना हो। थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है, चलो किसी और क्लास में बताएंगे। आदमी अगर फल फूल रहा है तो प्रॉस्पर हो रहा है, कोई पौधा अगर कोई चीज़ फल फूल रही है तो वो बर्जन हो रही है। इस तरीके से थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है इन सभी में, अभी उसके अंदर घुसना जरूरी नहीं है। The GDP of the nation has been burgeoning, देश की जीडीपी जो है बर्जन कर रही है, फल फूल रही है, एट ए क्विक पेस, बहुत तेज़ रफ्तार से, for the last two decades, पिछले दो डेकेड्स के लिए, मतलब पिछले बीस सालों से। चलिए प्रॉस्पर और थ्राइव दोनों वर्ड्स आप आर्टिकल में आज देखेंगे। चलिए अब आर्टिकल पे आते हैं, एक समरी आपको दें किस बारे में लिखा हुआ है। समरी ये है कि वेल्थ इनइक्वालिटी जो है ना, वो ऐसे इमॉरल और इलीगल कामों को जन्म देती है जिनके सहारे बिजनेसमैन अपनी वेल्थ इनइक्वालिटी को और बढ़ाते हैं। मतलब आपके पास अगर पैसा आ गया ना ठीक ठाक अच्छा पैसा, तो आप कोशिश करोगे कि मैं इसको और कमाऊं, और जितना आप कमाओगे उतनी इनइक्वालिटी बढ़ती जाएगी। भाई भारत की पर कैपिटा इनकम है अट्ठाईस सौ डॉलर। अट्ठाईस सौ डॉलर का मतलब है जी तेरह हज़ार रुपये पर आदमी पर पर्सन हर महीने कमाता है। लेकिन कोई आदमी मान लीजिए तेरह करोड़ रुपए महीना कमाता हो, एक सौ तीस करोड़ रुपए महीना कमाता हो, ऐसे भी लोग हैं ना। तो ये लोग वेल्थ इनइक्वालिटी को जन्म देते हैं और इसी पैसे या मोटे पैसे की वजह से गलत मीन्स का सहारा भी लेने लगते हैं और पैसा कमाने के लिए। तो करप्शन हमेशा इनइक्वालिटी के साथ में चोर चोर मुसेरे भाई की तरह चलता है।
आज की टोन है क्रिटिकल, क्रिटिसाइज कर रहा है देश में बढ़ती हुई इनइक्वालिटी और बढ़ते हुए करप्शन को। चलिए शुरू करेंगे आर्टिकल को। बड़ा सिंपल सा आर्टिकल है, इंटरेस्टिंग है। पर कह रहा है जी होनोरो डे बाल्जैक वंस क्विप्ड, अब क्या quipped, behind every great fortune there is a crime. कह रहा है ये जो आदमी है होनोरो डे बाल्जैक, एक बार वंस मतलब वंस मतलब कभी एक बार हुआ होगा ऐसा, इन्होंने क्विप किया। क्विप का मतलब होता है जोक करना, मजाक में कहना, किसी बात को कह देना ना, जुमला कह देना। तो इन्होंने एक बार रिमार्क दिया, जुमला दिया ये कि हर ग्रेट फॉर्चून के पीछे, हर बड़े नसीब के पीछे कोई ना कोई क्राइम छिपा होता है, गुनाह छिपा होता है। कह रहा है जी but this may be just a half truth. कह रहा है लेकिन ये चीज़ हो सकती है खाली खाली आधा सच। ये जो फिलोसफर है बलजैक, इनकी वर्ड है क्विप्ट, क्विप करना, जुमला कसना, मजाक भरे बात में किसी को मजाक भरे टोन में कहना। क्राइम की वर्ब है इज, क्लोज देयर से शुरू हुआ है इसलिए सब्जेक्ट को वर्ब के बाद रखा गया। बार बार ये बात बोलता हूँ, कान से सुन के दूसरे से मत निकाल दिया करो। इस बात के मायने ये है कि अगर यहाँ क्राइम्स लिखा होता तो वर्ब आर हो जाती। फिर आप बोलते सर देयर के बाद तो इज़ आता है, आज आर कैसे लग गया। यही समझा रहा हूँ, इस इज़ और आर का देयर से कोई कनेक्शन था ही नहीं, इसका कनेक्शन था इस क्राइम नाम के वर्ड से। क्योंकि जब भी देयर किसी क्लोज की शुरुआत में आता है, हेल्पिंग मेन वर्ब को सब्जेक्ट से पहले रख देता है, इन्वर्जन ले आता है। तो सब्जेक्ट सिंगुलर, इसलिए वर्ब यहाँ पे सिंगुलर। दिस की वर्ब है मे बी। आगे कह रहा है जी accumulating wealth is not just about one grand crime. कह रहा है जी वेल्थ एक्यूमुलेशन जो है, पैसा इकट्ठा करने का जो काम है, ये सिर्फ एक वन ग्रैंड क्राइम नहीं है, ये सिर्फ एक बड़ा गुनाह नहीं है। मतलब इसके पीछे सिर्फ एक बड़ा गुनाह नहीं होता, और क्या होता है जी, it is a breeding ground for an array of offences. ये एक ब्रीडिंग ग्राउंड होता है। ब्रीडिंग ग्राउंड मतलब ऐसी जगह जहाँ पे कोई चीज़ ब्रीड करे, पैदा हो, फले फूले। जैसे मुर्गियों के बाड़े में मुर्गियाँ, ब्रीडिंग ग्राउंड होता है ना उनका, तो वैसे ही वेल्थ जो होती है वो ब्रीडिंग ग्राउंड होता है एक बहुत सारे बड़े एरे का या जत्थे का, जो है ऑफेंसेस का। एरे का मतलब होता है कलेक्शन, असॉर्टमेंट। तो कई सारे गुनाह जो हैं वेल्थ इनइक्वालिटी से ब्रीड होते हैं, उससे निकलते हैं। समझ गए? एक्यूमुलेट यानी इकट्ठा करना, वर्ब है इसकी इज, एक्यूमुलेटिंग इज। वर्ब की आईएनजी फॉर्म जब भी सब्जेक्ट बनेगी उसको क्या बोलते हैं? जीरण बोलते हैं भाई। और जीरण की वर्ब क्या होती है? हमेशा सिंगुलर होती है। पता है ना ये छोटे छोटे केसेस, यहाँ पे आर नहीं लग सकता, चाहे वेल्थ कितनी भी हो, एक्यूमुलेटिंग की वर्ब इज होगी। वर्ब की आईएनजी फॉर्म जीरण जब भी सब्जेक्ट बनेगा अपनी वर्ब सिंगुलर रखेगा।
चलिए, इट्स यहाँ पे इट और इज़ की बात कर रहा है। अरे यानी जत्था, कलेक्शन, असॉर्टमेंट। कह रहा है जी dive into the data from the Gallup World Poll and C M I's consumer pyramid household survey for India 2019 to 23 and you will see how wealth inequality और इनकम इक्वालिटी फ्यूल्स करप्शन। कह रहा है जी डाइव इनटू करो। देखिए डाइव का मतलब होता है गोता लगाना, इनटू मतलब अंदर। कह रहा है जी गहरे उतर के देखो, गोता लगा के देखो, और किसमें, डेटा पे। अब ये डेटा कौन सा है? डेटा आया है इन दोनों सर्वेज से, गैलप वर्ल्ड पोल और C M I consumer pyramid survey. कह रहा है अगर इसमें गोता लगा दो ना इसके डेटा में, तो आप देखेंगे कि कैसे इनकम की असमानता फ्यूल करती हुई पाई जाएगी, भड़काती हुई पाई जाएगी करप्शन को, भ्रष्टाचार को। और कब? Specially where government and businesses meet, खास करके वहाँ पे जहाँ सरकार और व्यापार मिलते हैं, मीट करते हैं। समझ गए सेंटेंस? बड़ा इजी सेंटेंस है। सब्जेक्ट है इस केस में डाइव इनटू का यू। जब भी वर्ब की बेस फॉर्म से कोई क्लोज शुरू होगा तो you subject होगा, अंडरस्टूड होगा। भाई डाइव इनटू किसको करना है, गहरा कौन उतरेगा? मैं ही उतरूँगा ना, जो सुन रहा है, जो इस लाइन को पढ़ रहा है वही उतरेगा ना। तो you dive into लिख देगा ना, तो यू यहाँ लिखने की जरूरत नहीं है, अंडरस्टूड है। जैसे मैंने आपसे पूछा कि ब्रिंग मी सम वाटर या bring a glass of water, verb की बेस फॉर्म से सेंटेंस शुरू हो गया। अब ये पानी कौन लेके आएगा? अगर आपने सुना है तो आप ही लाओगे, लाओगे नहीं लाओगे वो अलग बात है, कहा तो आपको ही गया ना। तो यू अपने आप ही अंडरस्टूड होगा, आप जो है सब्जेक्ट बन जाएँगे, वर्ब बन जाएगी ब्रिंग। तो इनको बोलते हैं इंपेरेटिव सेंटेंस। इस केस में भी डाइव इनटू इंपेरेटिव सेंटेंस की वर्ब है। डाइव इनटू को डेल्व इनटू, इन्वेस्टिगेट, एक्सप्लोर करना भी बोलते हैं। हिंदी में बोला जाता है गहरा उतरना। यू की वर्ब है विल सी, आप देखेंगे। इनइक्वालिटी की वर्ब है फ्यूल्स। फ्यूल का मतलब होता है ईंधन देना, आग में घी डालना। बिजनेस एंड गवर्नमेंट की वर्ब है मीट। चलो कह रहा है जी पिक्चर दिस, अच्छा किस चीज़ को भाई? Public officials approving contracts for mega projects not for the public good but for the well lined pockets of wealthy private investors. कह रहा है पिक्चर करो इस चीज़ को, सोचो दिमाग में, जो पब्लिक ऑफिशियल्स हैं, सरकारी अधिकारी हैं, अप्रूव कर रहे हैं जो कॉन्ट्रैक्ट्स को बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स के लिए हज़ारों करोड़ के, और क्यों कर रहे हैं? नहीं कर रहे हैं नॉट फॉर पब्लिक के गुड के लिए, आम आदमी की भलाई के लिए, बल्कि कर रहे हैं वेल लाइंड पॉकेट्स के लिए। वेल लाइंड मतलब ऐसी पॉकेट में आप गट्टी डाल दो तो एक लाइन बन जाएगी पॉकेट के चारों तरफ, बाहर से पॉकेट में से आपकी जो है गट्टी दिखेगी, समझ रहे हो? पैसे की गट्टी डाल दो आप पॉकेट में, भर दो पॉकेट को, तो पैसा का जो बंडल है वो आपको बाहर से दिखेगा। तो ये जो काम हो रहा है ना, ये पैसे भरी हुई पॉकेट्स के लिए हो रहा है, वेल्दी प्राइवेट इन्वेस्टर्स की, बड़े-बड़े निजी निवेशकों की। तो ये चीज़ आप पिक्चर करो, देश में होती है। अगेन पिक्चर, वर्ब की बेस फॉर्म, सब्जेक्ट अपने आप ही यू है, आप ही पिक्चर करेंगे, आप ही सेंटेंस पढ़ रहे हैं। पिक्चर करना किसी चीज़ के बारे में सोचना। कह रहा है the richer they get the less they care about morals. जितना अमीर ये लोग होते हैं, द रिचर दे गेट, उतना ही कम द लेस वो केयर करते हैं मॉरल्स के बारे में, नैतिक मूल्यों के बारे में। क्यों भाई ऐसा क्यों? डैश लगा के बता रहा है reason. Why bother when manipulating markets, lobbying politicians and hiding money offshore is so much easier. कह रहा है जी बॉदर भी क्यों करें, परेशान भी क्यों हैं, जब ये तीनों गलत काम जो हैं बहुत ईजी हैं, बड़े आसान हैं। When these three things are so much easier. अब ये तीनों गलत काम कौन कौन से हैं भाई? मार्केट्स को मैनिपुलेट करना, मार्केट्स में जोड़ तोड़ करना, लॉबी करना पॉलिटिशियंस को, पॉलिटिशियंस को अपने प्रभाव में लेना, और पैसे को छुपा देना ऑफशोर, देश के बाहर स्विस बैंकों में। कह रहे जब ये तीनों काम ही कर लोगे तो परेशान ही क्यों होना है, चुपचाप करते रहो जब ये इतने इजी काम है। समझ गए? चलो, द रिचर यानी जितना अमीर, दे गेट, दे की वर्ब है गेट, द लेस मतलब उतना कम, दे की वर्ब है केयर, वो केयर करते हैं। मॉरल का मतलब होता है नैतिक मूल्य, मैनिपुलेटिंग, लॉबिंग एंड हाइडिंग की वर्ब है इज। अब इस तीनों चीज़ों को उसने एक ही सिंगुलर आइडिया मान के सिंगुलर वर्ब दी है। ये राइटिंग स्टाइल है ऑथर का। आप यहाँ पे आर भी लगा सकते थे, तीन जेरेंट्स को जोड़ने के लिए प्लूरल वर्ब आ सकती थी। अब ऑथर ने, ऑथर को ऐसा लगता है कि ये तीनों काम सिंगुलर आइडिया दिखाते हैं तो उसने इजी सिंगुलर, सिंगुलर वर्ब दिए। तो इसमें एरर की बात कम होती है और ऑथर का राइटिंग स्टाइल ज़्यादा होता है। ऐसे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में नहीं मिलेंगे, समझ गए ना? आपके एग्जामिनर आपको इतना कंफ्यूज नहीं करेगा। चलो अब दो कॉन्सेप्ट्स देखेंगे, पहले इजी वाला देख लो। मॉरल मतलब नैतिक मूल्य, इससे मिलता जुलता वर्ड है मोराल। मोराल का मतलब होता है आत्मविश्वास, सेल्फ कॉन्फिडेंस, है ना? दोनों अलग वर्ड्स, पीछे ई लगाया और खेल बदल गया। तो ध्यान रखना, मॉरल ई के साथ आया है या ई के बिना आया है, डिपेंड करेगा इसी चीज़ पे, मीनिंग पे। याद रखने का तरीका क्या है, सेल्फ कॉन्फिडेंस के लास्ट में भी ई आता है और मोराल के लास्ट में भी ई आता है। अब देखो अच्छा वाला कॉन्सेप्ट, ग्रामर वाला कॉन्सेप्ट ये कि जो स्ट्रक्चर आपने देखी, the richer they get the less they care, ये कंपैरेटिव डिग्री वाली स्ट्रक्चर होती है इंग्लिश में, और इसका हिंदी मीनिंग होता है जितना ऐसा उतना वैसा। जितनी मेहनत करोगे उतना कमाओगे, जितना पढ़ोगे उतनी सफलता मिलेगी या उतनी जल्दी सफलता मिलेगी, जितना सोओगे उतना ज़्यादा वक्त बर्बाद करोगे। तो जितना ऐसा उतना वैसा वाला मीनिंग देने के लिए द प्लस में कंपैरेटिव डिग्री, द प्लस में कंपैरेटिव डिग्री इसमें यूज़ होती है। मीनिंग आपने समझ लिया, स्ट्रक्चर आपने देख ली। अब देखो क्वेश्चंस कैसे बनेंगे।
The more the sugar in the pudding the sweet it taste. जितनी ज़्यादा शुगर होती है पुडिंग में, हलवे में, उतना ही मीठा ये लगता है। जितना गुड़ उतना मीठापन। समझ पा रहे हो? सेंटेंस देख के समझ आ रहा होगा, मीनिंग भी निकल आया होगा, लेकिन इसमें एरर है। द मोर कंपैरेटिव डिग्री है, मच की, मच मोर मोस्ट, पता होगा ना आपको, तो कंपैरेटिव डिग्री लग गई द के साथ में मोर। लेकिन यहाँ पे क्या किया आपने, द के साथ में पॉजिटिव डिग्री लगा दी, गलत बात है ना। द के साथ में क्या लिखना चाहिए, स्वीट नहीं भाई साहब, आप लिखेंगे द स्वीटर। बहुत आसान कॉन्सेप्ट है ये, द प्लस में कंपैरेटिव, द प्लस में कंपैरेटिव, बशर्ते आपको एडजेक्टिव की डिग्री बदलनी आती हो। मान लो आपको गुड का बेटर ही नहीं पता, बैड का वर्स ही नहीं पता, तो फिर ये कॉन्सेप्ट तो कैसे सिखाया जाए आपको, है ना। चलो, the slower you drive safer it becomes on the road. जितना धीमे आप ड्राइव करते हैं उतना सेफ बन जाता है सड़क पे, है ना, safer it becomes on the road. अब मुझे बताओ, सेफर कंपैरेटिव डिग्री बिल्कुल सही है, और इससे पहले जस्ट अ मिनट, सेफर होगी कंपैरेटिव डिग्री बिल्कुल सही है, और यहाँ भी स्लोअर है कंपैरेटिव डिग्री बिल्कुल सही है। लेकिन भाई साहब द आपने यहाँ लगाया लेकिन यहाँ नहीं लगाया, तो पूरी स्ट्रक्चर जैसी बनी है वैसे ही बनेगी, द यहाँ भी लगेगा। The leaner you get the smarter and attractive you look. जितना आप लीन हो जाते हैं, जितना पतले हो जाते हैं, उतने ही स्मार्ट और आकर्षक आप दिखते हैं। करके बताओ इसे मुझे, वीडियो को पॉज करो, आराम से देखो इसको, अपना सवाल मन में मन में रख लो, लिखना मत कमेंट्स में, अपने मन में डाल लो, क्या लगेगा आपको यहाँ पे क्या होना चाहिए। सही तो है सेंटेंस, द लीनर, द लीनर और द स्मार्टर, सही तो है। देखो लकीर का फकीर नहीं बनना है, आगे देखना भूल गए ना, एंड कंजंक्शन लगी हुई है मेरे भाई, दो एडजेक्टिव मिले हुए हैं, दोनों को द प्लस में कंपैरेटिव लगाना पड़ेगा। जितना आप पतले होंगे उतना स्मार्ट और आकर्षक दिखेंगे, लुक करेंगे। समझ पाए? The smarter and the more attractive you look. ठीक है, दूसरी बार द निकाल सकते हो, अंडरस्टूड है, the smarter and more attractive you look. मजा आया कॉन्सेप्ट समझ के? चलो अब मजा आया तो लास्ट वाले को डाल दो कमेंट्स में, कोशिश करनी है और सही करना है। The more you save the safer and secure your financial future becomes. जितना सेविंग आप करते हैं उतना महफूज और सिक्योर आपका फाइनेंशियल फ्यूचर बिकम होता है। आराम से कोशिश करना है, लकीर का फ़कीर नहीं बनना है। पूरा कॉन्सेप्ट फॉर्मूला की तरह आपको बताया है, देखो कहाँ एरर है, सही कर दो और कमेंट्स में डाल दो, गलत या सही आपको वहीं बताएंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम्म, कह रहे जी Thomas Piketty and company have shed light on India skyrocketing wealth and income equality. कह रहे हैं थॉमस पिकेटी एंड कंपनी जो है, ये एंड कंपनी पता क्या होता है? कुछ नहीं होता, ये ये एक फर्म का नाम है, जैसे आपने सुना होगा ना गुप्ता एंड सन्स, तो गुप्ता जी ने क्या किया, सन्स लिखवा दिया, क्योंकि गुप्ता जी को पता था एक दिन मुझे जाना है तो बाद में बच्चे संभालेंगे, तो महेश गुप्ता एंड सन्स है ना, हम यहाँ ऐसा लिखते हैं, और अंग्रेज क्या लिख देते हैं, थॉमस पिकेटी एंड कंपनी। तो कह रहा है थॉमस पिकेटी एंड कंपनी ने शेड किया है लाइट को। शेड का मतलब होता है गिराना, लाइट का मतलब है प्रकाश। इन्होंने प्रकाश डाला है, रोशनी में दिखाया है, और लाइट किस पे डाली है, India के स्काई रॉकेट करते हुए, आसमान में रॉकेट की तरफ बढ़ते हुए वेल्थ और इनकम इनइक्वालिटी को, पूंजी और आय की असमानता को। और कब से कब तक, पर्टिकुलरली फ्रॉम 2014 से 2022, खास करके मोदी मोदी जी के पीरियड में। अब ये 14-22 क्या बोलना है, ये मोदी जी की बात करना चाह रहा है ना, तो 2014 से 2022 के बीच की इसने स्टडी की है। थॉमस पिकेटी की वो है have shed light, shed light करना किसी चीज़ पे, ठीक है, रोशनी डालना। कह रहा है the top one percent now control over forty percent of the country's wealth. Top एक परसेंट लोग अब कंट्रोल करते हैं चालीस टका देश की वेल्थ को। कह रहा है जी जो है अप फ्रॉम 12.5 परसेंट नाइनटीन एटी, जो साढ़े बारह परसेंट से बहुत ज़्यादा है जो 1980 में हुआ करता था। तो 1980 में टॉप एक परसेंट लोगों के पास साढ़े बारह परसेंट देश का वेल्थ था, आज वो चालीस परसेंट हो गया है। कह रहा है जी they rake in 22.6% of total pre tax income. वो रेक इन भी करते हैं, बटोरते भी हैं, कमाते भी हैं, इतने टका टोटल प्री टैक्स इनकम को, आय को सालाना। कह रहा है जी a far cry from 7.3% 1980, जो एक फार क्राई है, दूर की कोड़ी है, बहुत दूर दूर का आंकड़ा है 7.3% का, जो 1980 में हुआ करता था। तो अगर देश में सौ रुपये कमाए जाते हैं सभी देशवासियों के द्वारा मिलके, तो 100 में से 22.6 रुपये तो टॉप एक परसेंट लोग कमा लेते हैं देश के। समझ गए? दे की वो है रेक इन, रेक इन करना, कलेक्ट करना, शवल इन करना, बड़े बड़े अमाउंट में पैसे को बटोरना। फार क्राई का मतलब होता है हिंदी में दूर की कोड़ी, फार क्राई फ्रॉम समथिंग यानी किसी चीज़ से दूर दूर होना। कह रहा है India's now one of the most unequal nations. Bharat अब दुनिया का सबसे अनइक्वल नेशंस में से एक है, असमान देशों में से एक है, वन ऑफ these Nations है। Yet few seem to care about the side effects of this inequality. कह रहा है फिर भी फ्यू ना के बराबर, फ्यू जब भी बिना अ के आ जाए इसका मतलब होता है ना के बराबर। कह रहा है फिर भी बिना अ के फ्यू ना के बराबर ही लोग सीम करते हैं, दिखाई देते हैं, केयर अबाउट करते हुए, परेशान होते हुए साइड इफ़ेक्ट्स को लेकर के इस इनइक्वालिटी के। किसी को कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा, सबको है ना, सानू की, सानू की वाला सबके साथ हो रहा है। चलिए बहुत आसान है मेरे ख्याल से, रिपीट करने ऐसा कुछ है नहीं। चलो नेक्स्ट पैराग्राफ पे आ जाओ। अब ये लास्ट पैराग्राफ है, इसमें अपना ये कंक्लूजन देगा। कह रहा है जी डज इनइक्वालिटी स्पर ग्रोथ। देखो सवाल पूछा गया है क्वेश्चन मार्क है लास्ट में, हेल्पिंग वर्ब से शुरू हुआ है, सेंटेंस में इन्वर्जन किया गया है। कह रहे जी क्या इनइक्वालिटी, क्या असमानता स्पर करती है, बढ़ावा देती है ग्रोथ को? क्या वेल्थ इनइक्वालिटी से हम ये कह सकते हैं कि देश में समान, देश में ग्रोथ हो रही है, विकास हो रहा है, कैसा होता है? कह रहा है जी let us explore if inequality actually bred corruption in the government business nexus during twenty twenty, twenty fourteen to twenty two period. कह रहा है ये सवाल छोड़ दो, एक दूसरे सवाल के अंदर घुसते हैं हम। आओ एक्सप्लोर करें, डाइव इनटू करें, डेल्व इनटू करें, इन्वेस्टिगेट करें कि जो ये इनइक्वालिटी है जिससे आप ग्रोथ स्पर करवा रहे थे, क्या ये इस इनइक्वालिटी ने सच में ब्रीड किया? ब्रीड करना यानी किसी चीज़ को जन्म देना, ब्रीड की सेकंड फॉर्म है ब्रेड। तो इसने ब्रीड किया, बढ़ावा दिया, जन्म दिया करप्शन को सरकार और व्यापार के नेक्सस में आपसी। नेक्सस क्या होता है? जाल, है ना, ड्यूरिंग twenty fourteen to twenty two period. तो इस चीज़ को एक्सप्लोर करना ज़्यादा ज़रूरी है। अगेन इंपेरेटिव सेंटेंस है, वर्ब की बेस फॉर्म से शुरू हुआ है, तो you let us explore, ठीक है। लेट करना यानी किसी चीज़ की इजाज़त देना, let us explore यानी आओ एक्सप्लोर करें। इनइक्वालिटी की वर्ब है ब्रेड, ये वो वाली ब्रेड नहीं है जो खाते हो आप, वो बी आर ई ए डी होती है, ये है बी आर ई डी। तो ब्रीड जो वर्ब है उसकी सेकंड फॉर्म है ब्रेड। ब्रीड का मतलब होता है किसी चीज़ को पैदा करना। जैसे फार्म में, मुर्गी फार्म में मुर्गियों को ब्रीड किया जाता है, नई मुर्गियां पैदा की जाती है उनके अंडे निकालने के लिए, है ना, चिकन बनाने के लिए उनका। चलिए कह रहा है the findings suggest it did. Findings ये सजेस्ट करती हैं कि इसने दिया, करप्शन को ब्रीड किया है, इट डिड. कह रहा है income inequality driven by speculating investments fuels corruption. Income की जो असमानता है, जो ड्रिवन बाय होती है, जो आगे बढ़ती है स्पेकुलेटिव इन्वेस्टमेंट से, जुए भरी या रिस्क भरी इन्वेस्टमेंट से, कह रहा है ये फ्यूल करती है, बढ़ावा देती है, ईंधन देती है करप्शन को, भ्रष्टाचार को। कह रहा है जी while public trust in the judiciary thanks to rising conviction rates helps curb it. कह रहा है जबकि पब्लिक का जो ट्रस्ट है जुडिशरी में, कह रहा है जी थैंक्स टू बदौलत, थैंक्स टू मतलब की बदौलत, बढ़ती हुई कन्विक्शन रेट के, कन्विक्शन रेट मतलब कितने लोगों को सजा दिया आपने, सौ केस चलाए तो कितने लोगों को कन्विक्ट किया। कह रहा है जी पब्लिक का ट्रस्ट जो है न्यायपालिका में बढ़ती हुई कन्विक्शन रेट्स की बदौलत वो हेल्प करता है इस चीज़ को कर्ब करने में, नियंत्रित करने में।
समझ गए? करप्शन जो है इक्वलिटी से बढ़ेगा इनइक्वालिटी से, लेकिन हमारी न्यायपालिका बड़ी पहले के मुकाबले काफ़ी स्ट्रांग हो रही है, करप्ट लोगों को सज़ा भी देती है, तो इससे हमारा पब्लिक का ट्रस्ट भी बनता है और साथ में करप्शन कम भी होता है। ये दो चीज़ें मतलब समझ गए ना, एक दूसरे के उल्टी चल रही हैं, एक दूसरे की विपरीत दिशाओं में। इनकम इनइक्वालिटी की वर्ब है फ्यूल्स, फ्यूल करना, बढ़ावा देना, ईंधन देना, आग में घी डालना। पब्लिक ट्रस्ट की वर्ब है हेल्प्स, कर्ब करना, कंट्रोल करना, लिमिट करना, नियंत्रित करना। कह रहा जी द बजट, अब बजट की बात करें, कह रहा जी it missed the chance to tax the rich more, leaving us with regulatory agencies as transparent as a brick wall. कह रहा है जी इस बजट ने मिस कर दिया, खो दिया इस मौके को जो था टैक्स लगाने का, कर लगाने का, द रिच पे, वेल्थी लोगों पे और ज़्यादा। भाई जिसके पास 2000 करोड़ हैं, जो खर्च ही नहीं कर पाएगा इस जीवन में, तो उस पर कुछ वेल्थ टैक्स लगा दो, 2% 5% का सालाना, देश में वो देना ही पड़ेगा उसको। तो बजट ने मिस कर दिया इस मौके को कि द रिच लोगों पे कुछ टैक्स लगाया जा सके। और कह रहे ये सारा काम कैसे किया, लीव करते हुए, छोड़ते हुए हमें ऐसी रेगुलेटरी एजेंसीज के साथ में, ऐसे सरकारी इंस्टीट्यूशंस के साथ में जो उतने ही ट्रांसपेरेंट हैं, उतने ही पारदर्शी हैं, क्लियर हैं अपने कामकाज में, जैसे कि ब्रिक की एक वॉल, ईंटों की एक दीवार। ईंटों की दीवार कितनी ट्रांसपेरेंट होती है, अरे ईंट की दीवार के आसपास कुछ नहीं दिखेगा आपको, ईंट की दीवार के पार आप नहीं देख सकते। तो बजट ने भी कुछ ऐसा ही किया, रिच को टैक्स नहीं किया और उन्हीं रेगुलेटरी एजेंसीज के सहारे हमें छोड़ दिया जो ईंट की दीवार जितनी ट्रांसपेरेंट है, पारदर्शी हैं, या जो बिल्कुल भी पारदर्शी है ही नहीं। कहने का मतलब ये, थोड़ा मजाक किया इसने यहाँ पे, भावना समझ रहे हो ना इसकी। इट की वो है मिस्ड, इट आया बजट के लिए, द रिच यानी सभी अमीर लोग, द प्लस में एडजेक्टिव कॉमन प्लूरल नाउन बनाता है। जिन बच्चों के कॉन्सेप्ट पता है उनका ध्यान खींच रहा हूँ, जिनको नहीं पता फिर किसी क्लास में करवा दूंगा, है ना। द प्लस में एडजेक्टिव। ट्रांसपेरेंट पारदर्शी, जैसे कांच होता है जिसके आर पार आप देख सकें। कह रहा है the road to a more prosperous India is paved with challenges. जो रास्ता है और ज़्यादा प्रॉस्पेरस India का, और ज़्यादा फलते फूलते भारत का, वो पेव्ड विद है, सजा हुआ है चैलेंजेस के साथ में। उसके रास्ते में पेव बन के, पेव क्या होता है, पेवर ब्लॉक होता है जिस पे आप चलते हैं ना फुटपाथ पे, फुटपाथ पे जो ब्रिक्स लगी होती हैं, छोटे शहरों में नहीं बड़े शहरों में, आप गुड़गांव, दिल्ली, बेंगलोर, अहमदाबाद जाओगे तो फुटपाथ पे एक अलग टाइप की ब्रिक्स लगी होंगी, पेवर ब्लॉक बोलते हैं, जिस पे आप सिर्फ चल सकते हैं। तो वैसे ही ये जो रोड है ना उस पर चैलेंजेस के ब्रिक्स लगे हुए हैं या टाइल्स लगी हुई हैं, बहुत सारी चुनौतियाँ इसमें भरी हुई हैं। कह रहा है जी but one thing is clear, लेकिन एक चीज़ साफ है, और कौन सी साफ है, inequality is not just a crime, it is a thriving enterprise. Inequality जो है, असमानता जो है, सिर्फ एक क्राइम नहीं है, सिर्फ एक गुनाह नहीं है, ये एक बढ़ता हुआ व्यापार है, एंटरप्राइज है, थ्राइव करता हुआ, बर्जन करता हुआ, ग्रो करता हुआ।
समझ गए ना? चलो रैप अप करें क्लास को, ज़्यादा मुश्किल तो नहीं लगा? Prosper, thrive, burgeon, blossom, flourish, bloom, याद है ना सारे वर्ड्स फलने फूलने के लिए यूज़ होने वाले वर्ड्स हैं। शुरू करते हैं अपने क्विज़ को। आज का आर्टिकल मुझे लग रहा है ज़्यादा इजी था, गलत ले लिया क्या मैंने? चलो कभी-कभी इजी भी ले लेने चाहिए, सब बच्चे जो हैं हायर लेवल की रीडिंग को नहीं कर पाते हैं। कह रहे जी ये जो फ्रेज है inequality is not just a crime, it is a thriving enterprise, इस बात का देसी भाषा में क्या मीनिंग है? आराम से कोशिश करना है, मेंस लेवल का क्वेश्चन है ये, करो इसकी कोशिश करके मुझे बताओ। इस लाइन को देसी भाषा में समझाना हो तो इसका क्या मीनिंग है? चलो मैं करवा रहा हूँ, खुद से पॉज करके एक बार वीडियो को, है ना, कोशिश करना। फलता फूलता एंटरप्राइज है करप्शन या इनइक्वालिटी, मतलब इनइक्वालिटी जनरेट करता है बड़ी बड़ी अपॉर्चुनिटीज़ करप्ट प्रैक्टिसेस के लिए। समझ पा रहे हो ये सेंटेंस किस संदर्भ में लिखा गया था? पढ़ो उस लास्ट लाइन को और आपको अच्छा आइडिया लगेगा। एक मिनट रुकना, लास्ट लाइन की तरफ आपको ले चलता हूँ। तो लास्ट लाइन ये कह रही थी, चैलेंजेस से भरा हुआ है भारत का आगे का रास्ता, लेकिन इनइक्वालिटी के बारे में एक चीज़ तो पता है हमें, ये सिर्फ एक क्राइम नहीं है, ये एक थ्राइव करता हुआ एंटरप्राइज है, ये धंधा है, व्यापार है। इनइक्वालिटी क्राइम नहीं है, ये क्राइम का गढ़ है, ऐसा समझ लो। ठीक है, तो गलत चीज़ों के लिए इनइक्वालिटी को कनेक्ट किया गया है और फर्स्ट में क्वेश्चन में यही चीज़ आपको बतानी थी, करप्ट प्रैक्टिसेस के लिए बड़ी अपॉर्चुनिटी देता है इनइक्वालिटी। थोड़ा मुश्किल लगा होगा लेकिन कोशिश करोगे तो it will make sense to you, है ना। बाकी देख लो, बाकी से कुछ आपका कनेक्शन ज़्यादा बैठेगा नहीं। कह रहे जी थीम क्या है इस आर्टिकल की? इस आर्टिकल को अगर आठवीं क्लास के, नौवीं क्लास के छोटे भाई या बहन को समझाना हो, एक सेंटेंस में बताना हो, तो क्या बताओगे? ये चारों में से कौन सा सेंटेंस इसको थीम को बताएगा? अरे बहुत ईजी है भाई, एक सेंटेंस में इसका मीनिंग यही है कि जितनी इनइक्वालिटी उतना करप्शन। बहुत बड़ा बढ़िया और क्लोज कनेक्शन है आय की और पूंजी की असमानता और भ्रष्टाचार में। The connection between inequality and corruption, C बनेगा आंसर। अब ये वोकैब के क्वेश्चंस हैं। रेक इन फावड़ा रेक याद है ना? ये क्या आ गया यार बीच में, चलो इसको निकाल देता हूँ। तो इसको कर देते हैं फोर्थ, ठीक है, इसको कर देते हैं फिफ्थ। तो ये नौ की जगह आठ हो जाएंगे भाई, देख लेना। एक क्वेश्चन कल वाला आ गया रिपीट होके। रेक इन का मीनिंग पूछा है, बर्जन का मीनिंग पूछा है, बटन होल, फ्लरिश या मैनिपुलेट। Hand in Glove का मतलब क्या होता है बताया था ना, हाथ और दस्ताना। फिर वन वर्ड पूछा है, किसी चीज़ के फेवर में पब्लिक ऑफिशियल्स को प्रेशराइज करना या इन्फ्लुएंस करना क्या कहलाता है, वो याद है ना आपको? फार्मा कंपनी वाला एग्जाम्पल मैंने आपको दिया था, तो वो वन वर्ड की फॉर्म में आपको बताना है इस काम को क्या बोलते हैं। लास्ट में दो एरर्स मिलेंगी। पहली आपको मिलेगी इस फ्रेज़ की वजह से, देख लेना ये फ्रेज़ करवाया हुआ जितना उतना है ना, और दूसरी आपको मिल सकती है इस वर्ड के आसपास। सब लोग खुद से ट्राई दें। अच्छा, फर्स्ट कमेंट में आंसर मैंने डाल दिए हैं, वहाँ से मैच कर लेना। मेरे आंसर से आपके आंसर मिल जाएंगे तो आपको पता लग जाएगा आउट ऑफ एट कितने मार्क्स मिलेंगे। मार्क्स अपने कमेंट सेक्शन में डालना। क्लास जो पूरी देखते हैं बच्चे, पीडी लिख दिया करो सर पूरा देखा, और जिसको सब समझ में आया हो और टॉपिक थोड़ा इंटरेस्टिंग लगा हो तो पीडीआई लिख दिया करो। पीडी पीडीआई से मैं समझ जाता हूँ कि किस तरह के टॉपिक्स मुझे रिपीट करने हैं। और आप देख लेना, जितना जिस जिस थीम या आर्टिकल पे आप पीडीआई लिखते हैं, मैं वो थीम को ही कोशिश करता हूँ, सर्च करता हूँ और ऐसे आर्टिकल्स लेकर के आता हूँ। तो ये आपका फीडबैक देने का तरीका है, डालना कमेंट्स में। कल आपसे लेंगे मुलाकात कल की क्लास में। जिन बच्चों को कोर्सेज़ की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा क्लासेस की ज़रूरत है, you can take the benefits of the courses. Application को डाउनलोड करें, वाई टी ऐप को, आपको राइटिंग का, एसएससी का और बैंकिंग का, इनफैक्ट यूपीएससी का भी कोर्स मिल जाएगा। अफोर्डेबल कोर्सेज है, मेहनत करना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड करें, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा गया है, you can take the benefits. चलिए, अंटिल then signing out.